बेहतरीन मामला है भारत के इतिहास का। जिस संस्था के पास तीन हजार करोड़ से अधिक की संपत्ति हो, वो नब्बे हजार नब्बे करोड़ रुपए के कर्जे में बिक गई,
जी ठीक है।
एक
डूब गई नब्बे करोड़ के कर्जे में, जिसके पास तीन हजार करोड़ की संपत्ति थी।
एक क्या आपको लगता नहीं है?
यह किसके गले के नीचे उतरता है समझा जा सकता।
ईडी ईडी क्या?
आज जो यहाँ पे कैमरा है वो हमारी वजह से, क्योंकि अटल जी तो झोटा बुग्गी लेकर गए थे पार्लियामेंट में और कहा था ना कैमरा आएंगे ना कंप्यूटर
अच्छा क्या?
एक मिनट, एक मिनट, क्या पार्टी ने चुना था ना?
आएगा ना मोबाइल फोन आएगा।
इंडिकेट सिंडिकेट की लड़ाई में बनी थी।
अच्छा।
राजीव गांधी जी को किसने चुना था? देश ने चुना था ना।
हाँ
इंदिरा जी की दुखद मृत्यु के बाद उपजी हुई सहानुभूति लहर के लिए बने थे। और नरसिम्हा राव जी कैसे बने पता है। और फिर एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जो कि सोनिया जी के त्याग के कारण एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर बन गए थे, देश की जनता को सबको पता है। इसलिए आज तक इस देश में दो ही प्रधानमंत्री हुए हैं, अटल जी और मोदी जी, जिनके प्रधानमंत्री बनने से पहले सारे देश ने कहा यह प्रधानमंत्री होना चाहिए, नेता बन के प्रधानमंत्री बने, प्रधानमंत्री बन के नेता नहीं।
अमीश जी। अच्छा। अमीश जी।
देखिए, ये स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव वर्ष है। चंद दिनों के बाद हम 75 साल स्वतंत्रता के पूरे करने जा रहे हैं। तो इस अमृत काल में निश्चित रूप से हर व्यक्ति, हर भारतीय के मन का ये भाव है कि स्वतंत्रता के अंदर अपने तंत्र में स्व की अभिव्यक्ति कैसे हो, और यदि कैसे हो तो करना है तो तिरंगे के ये तीनों रंग लगता है जैसे मन सा वाचा कर्मणा, हमारे मन में जो राष्ट्रभक्ति और भारत माता के प्रति समर्पण का भाव है उसे अभिव्यक्त करते हैं।
जी।
परंतु अफसोस की बात यह है कि ये तो एक मौका था उस पार्टी के पास जो अपने को स्वतंत्रता आंदोलन का whole sole exclusive copyright holder claim करते हैं, उन्हें तो सबसे आगे आकर कहना चाहिए था कि स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के इस वर्ष में तो हम लीड लेंगे।
लेकिन आजादी के अमृत महोत्सव में आप तो ईडी का छापा डलवा रहे हैं इनके यहां पर।
यहां वस्तुस्थिति, अब अमृत महोत्सव में यदि लोगों ने बहुत, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। देखिए, नेशनल हेराल्ड का केस अपने आप में भारत का एक विचित्र केस है। सामान्यतः नेताओं पर आरोप क्या लगता है कि सरकार में आने के बाद जनता के धन से भ्रष्टाचार किया। यहां आरोप यह है कि अपनी पार्टी के अध्यक्ष पद पर रहते हुए अपनी पार्टी की एक संस्था की संपत्ति का अधिग्रहण कर लिया। और कौन संस्था जिसके बारे में कहा था स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने मिलकर स्थापित की थी, उस संस्था का अधिग्रहण करने का आरोप लगा है। यह ऐसा विचित्र आरोप है। स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव वर्ष में यह भी विचार करने का विषय है कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के नाम की बनी संस्था का क्या उसी की पार्टी के नेताओं के द्वारा अधिग्रहण किया जा सकता है।
सबसे पहली बात तो अगर ये अमृत काल है, हमारे देश के स्वतंत्रता के बाद अमृत काल महोत्सव मनाया जा रहा है, तो ये अमृत काल तक पहुंचने के लिए कितने लोगों ने विष पिया था अमीश जी? गांधी जी उनमें से एक थे। वही गांधी जी जिनके लिए इनकी सांसद, अब तो ये भी संसद में है और खुद सांसद है तो इन्हीं की कलीग कहूंगी मैं, चाहे राज्यसभा और लोकसभा का अंतर है, लेकिन वही महिला है जो गांधी जी के लिए ही अपशब्द बोलती है। वही महिला है जो इस देश के माटी के पुत्र जिन्होंने अपनी जान न्यौछावर कर दी नौ ग्यारह के समय पे, क्या बोला था उसके लिए? क्या बोला था? बोला था कि मेरा मेरा क्या कहा था उन्होंने कि मैंने श्राप, हाँ जी श्राप लगा है हेमंत करकरे जी को, अमर शहीद हेमंत करकरे।
श्राप।
क्या इस तरीके से भारत का अमृत काल, स्वतंत्रता दिवस का अमृत काल मनाया जा रहा है? अरे गांधी जी से आपको इतनी घृणा है? चलिए वो तो देश की आजादी में लड़ाई लड़ रहे थे और आप वहां पे बैठ के माफीनामे लिख रहे थे, घृणा समझ आती है, लेकिन हेमंत करकरे जी से क्या इतनी दुश्मनी थी? ये कैसा अमृत काल है जहां पे इनकी सांसद वो महिला है और आज तक सिर्फ मोदी जी उनको माफ नहीं कर पाए हैं, आज तक अपनी पार्टी से निलंबित नहीं किया है।
तो देखिए, पहला तो राधिका जी ने गांधी जी पर इतना भारी प्रवचन दिया, मगर राहुल गांधी ने जो डीपी लगाई उसमें गांधी थे कि नेहरू थे? बस गांधी का नाम है और दिल में दिखाना नेहरू का काम है। ये इनकी हकीकत है। ये दिख गया कि परिवार ही दिखेगा, गांधी तो सिर्फ नाम के लिए रहेगा।
मेरे सवाल का जवाब।
आप दूसरी बात का जवाब देता हूं, नहीं उस पर भी आ रहा हूं स्टेप बाय स्टेप।
सुबह बाइक रैली, शाम को ईडी की कार्रवाई, कांग्रेस प्रदर्शन कर रही है सड़कों पर,
अब इन्होंने कहा, एक मिनट, इन्होंने कहा कि सोनिया जी के लिए कहा गया कि वो माफी मांगे, गैर हिंदी भाषी थे इसलिए उनसे गलती हो गई। अरे भाई, मैं तो कह रहा हूं कि कांग्रेस पार्टियों के वालों को कहना चाहिए, सोनिया जी को कहना चाहिए था अधीर रंजन चौधरी से, मैं तो इटली भाषी थी, मैंने तो 30 साल तक कभी हिंदी नहीं पढ़ी थी, मैंने सीखकर ऐसी गलती नहीं की कि पति को पत्नी बोल दिया हो। तुम कैसे कह सकते हो दिल्ली में इतने साल रहने के बाद बंगाली भाषी होके कि मैं गैर हिंदी भाषी था? इसे कहते हैं बचकाना और वाहियात बचाव का करने का तर्क। अब आइए ईडी के ऊपर। यहां मैं कहना चाहता हूं, ये नेशनल हेराल्ड का केस कब शुरू हुआ? हमारे जमाने में शुरू हुआ क्या? अक्टूबर 2013। किसकी सरकार थी? इनकी सरकार थी। कहां से शुरू हुआ? किसी सरकारी एजेंसी ने शुरू किया न। दिल्ली हाईकोर्ट में एक पीआईएल दाखिल हुई और उसके ऊपर दिल्ली हाईकोर्ट ने कॉग्निजेंस लिया, इसलिए शुरू हुआ। जो इनको बेल लेनी पड़ी वर्तमान अध्यक्ष सोनिया जी को, पूर्व अध्यक्ष राहुल जी को, किसके कहने पे? दिल्ली हाईकोर्ट के कहने पे। अब बताइए साहब, शुरू हुआ आपके जमाने में, कोर्ट से कहने पे आपको बेल लेना पड़ रहा है और हल्ला भाजपा कोर्ट के निर्देश पर ही तो ईडी काम कर रहा है ना।
पर ईडी ने बुलाया आपके जमाने
और यहां पर एक और मामले में बड़ा बेहतरीन मामला है भारत के इतिहास का, जिस संस्था के पास तीन हजार करोड़ से अधिक की संपत्ति हो, वो नब्बे हजार नब्बे करोड़ रुपए के कर्जे में बिक गई,
जी। ठीक है,
एक
डूब गई नब्बे करोड़ के कर्जे में, जिसके पास तीन हजार करोड़ की संपत्ति थी।
एक क्या आपको लगता नहीं है
यह किसके गले के नीचे उतरता है समझा जा सकता।
ईडी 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 कर रहे हैं,
एक तो एक बचकाना और वाहियात तरीका जो यहाँ पे देखने को मिला इस चीज से बचने के लिए कि गांधी जी का अपमान क्यों हुआ, हेमंत करकरे का अपमान क्यों हुआ। अगर हमने नेहरू जी जो इस देश के प्रथम प्रधानमंत्री हैं, इनके भी पहले प्रथम प्रधानमंत्री थे, जैसे मोदी जी आज मेरे प्रधानमंत्री हैं और मैं कहती हूँ हैं क्योंकि इस देश की जनता ने उनको चुना है, वो मेरे भी प्रधानमंत्री है। वही नेहरू जी इन्हीं के और इस देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे जिन्होंने स्वतंत्र भारत का निर्माण किया। आज जो यहाँ पे कैमरा है वो हमारी वजह से, क्योंकि अटल जी तो झोटा बुग्गी लेकर गए थे पार्लियामेंट में और कहा था ना कैमरा आएंगे ना कंप्यूटर
लेकिन क्या जी अच्छा क्या
एक मिनट, एक मिनट, क्या पार्टी ने चुना था?
आएगा ना मोबाइल फोन आएगा।
ना, इंडिकेट सिंडिकेट की लड़ाई में बनी थी।
अच्छा,
राजीव गांधी जी को किसने चुना था? देश ने चुना था ना। इंदिरा जी की दुखद मृत्यु के बाद उपजी हुई सहानुभूति लहर के लिए बने थे। और नरसिम्हा राव जी कैसे बने पता है। और फिर एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जो कि सोनिया जी के त्याग के कारण एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर बन गए थे, देश की जनता को सबको पता है। इसलिए आज तक इस देश में दो ही प्रधानमंत्री हुए हैं।
अमीश जी,
अटल जी और मोदी जी, जिनके प्रधानमंत्री बनने से पहले सारे देश ने कहा यह प्रधानमंत्री होना चाहिए, नेता बन के प्रधानमंत्री बने, प्रधानमंत्री बन के नेता नहीं।
अच्छा। अमीश जी।